इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपना ganna bond update करना चाहते हो ऑनलाइन तो किस प्रकार से जो है आप अपना ganna bond update कर सकते हो ऑनलाइन घर बैठे ही। आपको जो है कहीं पे जाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल आसानी से आप सिर्फ दो तीन मिनट के अंदर ही अपना ganna bond update कर सकते हो। तो क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना है, कैसे जो है आपको अपना ganna bond update करना है, सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप सभी इस वीडियो को बिना स्किप किए वॉच करते रहिएगा।
इसमें जो है आपके bond update करने में क्या क्या रिक्वायरमेंट रहेगी डॉक्यूमेंट की, तो सबसे फर्स्ट में जो है आपका आधार कार्ड और फिर सेकंड नंबर पे बैंक पासबुक, यानी आपके पास आधार कार्ड या बैंक पासबुक दोनों में से एक प्रूफ होना चाहिए। तो यहाँ पे आपके पास आधार कार्ड हो या बैंक पासबुक, यहाँ पे आपके पास एक प्रूफ होना चाहिए। और जो रजिस्टर मोबाइल नंबर आपके बोर्ड में है वो मोबाइल नंबर आपको याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। और आपको जो है सबसे मेन पॉइंट है ज़मीन की फ़र्द, जो आपकी खतौनी की फ़र्द होती है वो आपके पास होनी चाहिए या आपके फ़ोन में होनी चाहिए। तो मैं बात कर लेता हूँ आप फ़र्द किस प्रकार से निकालोगे। तो सबसे पहले जो है आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे जो है आपको टाइप करना है B L U L E K H, Bhulekh. Bhulekh type करने के बाद आपको जो है इस पर क्लिक करना होगा भूलेख। यहाँ पे जो है आप देखते हो भूलेख पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप भूलेख पे क्लिक करोगे आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जनपद चुने। तो यहाँ पे जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी तहसील सेलेक्ट कर लिए कर लेनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपने ग्राम का नाम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके गांव का नाम कैसे शुरू है, तो आप यहाँ पे कै पे टाइप करके कै जो है यहाँ पे जो भी यहाँ पे कैसे नाम शुरू होंगे वही सारे नाम यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे जो मेरे गांव का नाम है वो ऐसे शुरू है, तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है आ। तो यहाँ पर जो है गांव का नाम जो यहाँ पे आ चुका है, मैंने जो इस पर क्लिक कर दिया है। और यहाँ पे जो है आपको अपना खसरा गाठा नंबर भरने के बाद ही आपका जो फर्द है वो आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है मैं भर लेता हूँ यहाँ पे गाठा नंबर। और यहाँ पे जो है आप नाम से भी सर्च कर सकते हो, अपने जो नाम से ही भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने गाठा नंबर भर दिया है और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूँगा गाठा परिस्थिति। इस पर क्लिक करने के बाद हमारी जो फर्द है वो ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड आप जो है कुछ इस प्रकार से अपनी जो फर्द है वो निकाल सकते हो। तो सबसे पहले जो है आपका ये स्टेप हो गया, आपको जो है अपनी फर्द निकाल करके रखनी है या आपके फ़ोन में भी हो कोई दिक्कत नहीं है, आपको प्रिंट आउट की कोई भी आवश्यकता नहीं है। और अगर आपके पास फ़र्द है, आपको फ़र्द का गाठा नंबर भी पता है, आपके पास क्षेत्रफल भी है, तो आप ऑनलाइन update कर सकते हो बिल्कुल आसानी से। तो यहाँ पर जो है आपको अब bond update करने के लिए क्या लिखना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है can up.
यहाँ पे जो है आप देखते हो can up जो है मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है। Can up type करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना होगा can up inquiry sugar cane and cane. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको दिखेगा डाटा देखने के लिए कैप्चा कोड डाले। तो यहाँ पर जो है आपको कैप्चा कोड यहाँ पे इंटर करना है, जो भी आपको कैप्चा कोड शो कर रहा है। कैप्चा कोड इंटर करने के बाद आपको व्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे फर्स्ट में जो है आपसे ये मांगेगा आपका डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आपका जो जिला है वो कौन सा है, तो जिला आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जिला है। जिला सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी जो फैक्ट्री है, जो आपका मिल है जहाँ पे आप गन्ना सप्लाई करते हो, वो मिल का नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। मिल का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है गाँव का नाम, यहाँ पे जो भी आपका गाँव का नाम है वो आपको सिलेक्ट करना है। और आपको जो यहाँ पे अपना जो नाम है, जो भी जिस भी नाम से बॉन्ड है वो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आपको किसान कोड मालूम है तो आपको जो है यहाँ पे सर्च बाय कोड पे क्लिक करके बिल्कुल आसानी से अपना जो कोड है, अपना जो नाम है वो आप बिल्कुल आसानी से सर्च कर सकते हो। तो सिंपली से इस पर क्लिक करना होगा आपको search by name, search by code. इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने गांव का कोड डालना है, जो भी आपके गांव का कोड है जो आप पर्ची पे मेंशन करते हो। गांव का कोड डालने के बाद यहाँ पे जो है आपको किसान का कोड डालना है, जो भी किसान का कोड है। किसान का कोड एंटर करने के बाद आपको सिंपली से व्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिखा रहा है यदि आपने अभी तक घोषणा पत्र नहीं भरा तो भर दें, अन्यथा सट्टा चालू नहीं होगा। तो इसमें जो है आपको दिखा रहा है कि आपका जो सट्टा है वो चालू नहीं होगा, यानी आपकी पर्ची जो है वो नहीं आएंगी। तो यहाँ पर जो है आपको ओके पे क्लिक करना है और आपके सामने जो सामने जो है ग्रोवर का डिटेल आ जाएगा, ग्रोवर नेम यहाँ पे दिखाएगा, नॉर्मल दिखा रहा है और यहाँ पे कोड शो कर रहा है और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर के लास्ट के फोर डिजिट शो कर रहा है। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर जो यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पस के कारण इन्होंने हाइड कर रखा है। यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड मिल जाएगा, यहाँ पे मोड ऑफ सप्लाई मिल जाएगा कि आप कार्ड से सप्लाई करते हो यानी आप बुग्गी से जो है अपना गन्ना सप्लाई करते हो। तो सिंपली से आपको बॉन्ड अपडेट के लिए आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्शन, आपको सिंपली से एक्शन पे क्लिक करना है। एक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको इस पे क्लिक करना होगा घोषणा पत्र, हिंदी में जो यहाँ पे लिखा हुआ है घोषणा पत्र। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपके सामने जो है एक नया इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल के आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हो किसान का कोड, नाम और पिता का नाम। तो यहाँ पर जो है आपको परमीकरण द्वारा आप यहाँ पे इसे किससे प्रमाणीकरण करना चाहते हो, तो यहाँ पे दिखा रहा है आपको, जैसे आप इस पे क्लिक करोगे by bank account number, by Aadhaar number, और यहाँ पे देख सकते हो बैंक खाता संख्या का अंतिम चार नंबर दर्ज करें। आपको यहाँ पे पूरा अकाउंट नंबर दर्ज नहीं करना है, सिर्फ आपको अपने अकाउंट के चार नंबर ही इंटर करने हैं। तो यहाँ पर जो भी आपके लास्ट के अकाउंट के चार नंबर है वो आप इंटर कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपके अकाउंट नंबर याद नहीं है या आपके पास पासबुक नहीं है तो आप जो है आधार कार्ड नंबर से भी इसे सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं अपना जो आधार नंबर है वो यहाँ पे इंटर करता हूँ और मोबाइल नंबर इंटर कर देता हूँ। यहाँ पे जो है मैंने आधार नंबर और मोबाइल नंबर इंटर कर दिया है। आधार नंबर और मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको सिंपली से सत्यापित करें पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है दिखाएगा संशोधित करें, आपको इस पे क्लिक करना है संशोधित करें। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जो है नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको जो यहाँ पे दिखा रहा है जिला, तहसील, राज्य और गांव का नाम। तो यहाँ पर जो है आपको अपने गांव का नाम सिलेक्ट करके यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसे आप सेव करोगे तो यहाँ पर जो है आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपको जो यहाँ पे देखेगा प्लॉट का गांव, जिस भी गांव में आपकी ज़मीन है उस गांव को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जिस भी गांव में आपकी ज़मीन है, गांव सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपसे मांगेगा खतौनी खाता संख्या। यहाँ पे आपको खतौनी खाता संख्या इंटर कर देनी है। खतौनी खाता संख्या इंटर करने के बाद यहाँ पे जो है आपको गाठा नंबर इंटर करना है, जो भी आपका गाठा नंबर है। गाठा नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पे जितना भी आपका गन्ना है, यानी जितनी भी आपकी ज़मीन है उसका क्षेत्रफल आपको इंटर करना है। आपको जो है साइड में दिख रहा होगा कि क्षेत्रफल कहाँ होता है, फरद में गाठा नंबर कहाँ होता है, खतौनी संख्या कहाँ होता है। तो यहाँ पर मैं गाठा नंबर जो है यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। गाठा नंबर जो है आप देखते हो, गाठा नंबर मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया है। गाठा नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो क्षेत्रफल है वो यहाँ पे हेक्टेयर में इंटर करना है। मैंने जो यहाँ पे हेक्टेयर में जो है अपना क्षेत्रफल यहाँ पे इंटर कर दिया है। क्षेत्रफल इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको देखेगा शेर प्रतिशत, यहाँ पे जो है आपको ये सोच समझ के इंटर करना होगा। जैसे समझ लीजिए आपके नाम दो बीघे ज़मीन है, दो बीघे ज़मीन है या दस बीघे ज़मीन है। आपने दस बीघे ज़मीन में पाँच बीघे में ईख बो रखी है और पाँच बीघे में आपने मूंजी बो रखी है या कोई और सी फसल आपने बो रखी है, सिर्फ आपने पाँच बीघे में ही गन्ना बोया है, तो आपको जो यहाँ पे पचास परसेंट सिलेक्ट करना है। अदरवाइज आपने दस की दस बीघा में ईख बोई हुई है तो आपको जो है यहाँ पे सौ परसेंट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है शेर प्रतिशत।
शेयर प्रतिशत आपको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिएगा पौधा गन्ना किस्म, तो यहाँ पे जो भी आपके गन्ने की किस्म है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे जो है मेरा है जीरो दो सौ अड़तीस और आपका भी जीरो दो सौ अड़तीस भी होगा, जरूर आपका जीरो दो सौ अड़तीस ही होगा। यहाँ पे जो है आप देखते हो पौधा गन्ना, पौधा क्षेत्रफल हेक्टेयर, पेडी गन्ना किस्म हेक्टेयर। तो यहाँ पर जो है आपको गन्ने की वैरायटी सिलेक्ट करना है। वैरायटी सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है यहाँ पे पेडी का जो क्षेत्रफल है, जो भी आपकी पेडी है या जो भी आपका पौधा है, कितना बोया हुआ है, कितना आपके पास पौधा या पौधा या पेडी पेडी है। तो यहाँ पे मेरे पास जो है यहाँ पे पेडी है, तो मैं जो है यहाँ पे पेडी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। और अगर आप यहाँ पे पेडी सिलेक्ट करते हो तो आपकी जो पर्ची है वो यहाँ पे ज़्यादा आती है, तो आपको यहाँ पे ज़्यादातर पेडी ही सिलेक्ट कर लेनी चाहिए। पेडी सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली से यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह यहाँ पे रिकॉर्ड ऐड हो जाएगा। यहाँ पे जो है देख सकते हो दो फरद जो है मेरी ऑलरेडी ऐड था, लेकिन अब जो है मैंने यहाँ पे तीसरी जो यहाँ पे फरद ऐड की है वो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है फरद। और आप यहाँ पे देख सकते हो वो क्षेत्रफल भी यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पर जो है आप कुछ इस प्रकार से अपनी जो फरद है इसमें ऐड कर सकते हो। जितनी भी आपकी फरद है, दस है, पाँच है, छः है, एक है, दो है, जितनी भी आपकी फरद है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। कितना क्षेत्रफल है, कितना शेयर प्रतिशत है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। और आपको जो इस पे क्लिक करना है, मेरे द्वारा भरे गए सभी आंकड़े सही हैं और मैंने भली बात ही उसकी जांच कर ली है। यह आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद सिंपली से सबमिट बटन पे क्लिक करना है। नीचे आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे जो है आपको शो करेगा आपका डाटा सफलतापूर्वक अपलोड हो चुका है, यानी आपका जो डाटा है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। तो सिंपली से आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको कैप्चर कोड दोबारा से इंटर करना है। कैप्चर कोड इंटर करने के बाद व्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी फैक्ट्री सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपकी फैक्ट्री है। फैक्ट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्च बाय कोड पे क्लिक करके अपना जो ग्राम का कोड है वो इंटर करना है। और यहाँ पे आपको अपना जो कोड है फार्मर कोड वो आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे व्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप व्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपका इंटरफेस आ जाएगा। आपको एक्शन पे क्लिक करना है और घोषणा पत्र पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप घोषणा पत्र पे क्लिक करोगे, घोषणा पत्र पे क्लिक करने के बाद आपको जो यहाँ पे अपना जो आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट है वो आपको इंटर करने हैं। अगर आपके आधार कार्ड के नंबर याद नहीं है या आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप अपने बैंक खाते के भी इंटर कर सकते हो, बैंक खाता यहाँ पे सिलेक्ट करके। तो मेरे पास जो है आधार कार्ड के नंबर है तो मैं अपने आधार कार्ड के नंबर यहाँ पे इंटर कर देता हूँ।
आधार कार्ड के नंबर यहाँ पे इंटर करने के बाद और मोबाइल नंबर आपको इंटर करने के बाद आपको एक बात ध्यान रखनी है, ये मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर होना चाहिए आपके बॉन्ड में। आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना होगा सत्यापित करे पे। जैसे आप सत्यापित करे पे क्लिक करोगे आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सत्यापित करे पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको जो है इस पे क्लिक करना होगा डाउनलोड पे। यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनलोड पे जो है आपको क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपकी जो फाइल है ये डाउनलोड हो चुकी है। जैसे मैं इस पे ओपन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो ये आपको प्रिंट आउट देखने को मिल जाएगा। इसमें जो है आपको सारी डिटेल शो करेगा, फार्मर का नेम, कितना गन्ना है, कितना क्या क्या है, आपको इसमें सारी डिटेल यहाँ पे इस प्रिंट आउट पे शो करेगा। यहाँ पे आपका नाम वगैरह सारी डिटेल, डिटेल जो है आपको शो करेगा। तो अगर आप अपनी जो पर्ची की बढ़ोतरी रसीद कटवाना, कटवाना चाहते हो तो आपको जो है इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। जनसेवा केंद्र पे जाके आप निकलवा सकते हो दस रुपये में। तो आपको इसका प्रिंट आउट निकलवाने के बाद इसे अपनी सोसाइटी में लेकर के जाना है। सोसाइटी में ले जाने के बाद आप जो है इसे जमा करके गन्ना बढ़ोतरी की रसीद कटवा के अपना जो गन्ना पर्ची है वो बढ़ा सकते हो। गन्ना बढ़ोतरी की रसीद जो है आपके बॉन्ड के अकॉर्डिंग कटेगी। जितना बड़ा आपका बॉन्ड होगा उतनी जो है आपकी राशि लगेगी। जैसे अगर आपका बॉन्ड थोड़ा बड़ा है तो उसमें दो सौ ढाई सौ रुपये लग सकते हैं। अदरवाइज़ आपका जो गन्ना बढ़ोतरी रसीद है वो यहाँ पे कटता है सौ रुपये का, सौ से डेढ़ सौ रुपये का। तो यहाँ पर आपको जो है अपनी रसीद कटवाने के लिए इसका प्रिंट आउट लेकर जाना है और आपकी जो गन्ना बढ़ोतरी की रसीद है वो कट जाएगी। आपको जो है अपनी समिति में जाना है, जो भी आपकी गन्ना समिति है आपको जो है अपने फैक्ट्री में पता कर लेना है कि हमारी जो समिति है कौन सी है। तो आप इस प्रकार से जो है घर बैठे ही अपना गन्ने का जो बॉन्ड है वो अपडेट कर सकते हो। तो फ्रेंड अगर आप गन्ना समिति में जाना नहीं चाहते हो, आप जो है गन्ना समिति में जाना नहीं चाहते हो, आप चाहते हो कि पर्ची जो है यहीं से बढ़ जाए, तो पर्ची आपकी यहीं से ही बढ़ जाएगी। जैसे आप इसे update करोगे इससे भी आपकी जो पर्ची है वो बढ़ जाएगी, इसमें कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी। आपकी जो पर्ची है वो बढ़ेगी ही, कम नहीं होगी। लेकिन अगर आप समिति में इस कागज़ को जमा करते हो और आप गन्ना बढ़ोतरी की रसीद कटवाते हो तो आपकी जो पर्ची है दस पाँच पर्ची, पर्ची जो है आपकी बढ़ सकती है फ्रेंड। तो आप के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ज़्यादा पर्ची बढ़वानी है या आपको दो चार पर्ची ही बढ़वानी है, क्योंकि दो चार दस पाँच पर्ची आपकी इस update करने से भी बढ़ जाएंगी फ्रेंड। तो फ्रेंड यही था इस वीडियो में, मिलते हैं अगली वीडियो में अगले कुछ नए टॉपिक के साथ।